नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारतीय सेना में जो महिला है उनको कमांडिंग अधिकारी बनाया जाएगा। क्या अब पहली बार बनाया जा रहा है, क्या पहले नहीं बनाया जाता था? तो इसको हम जानने वाले हैं। साथ ही साथ हम जानेंगे कमांडिंग अधिकारी होता क्या है, इसके पास क्या पावर है, ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों हो जाता है। दूसरा, हम ये जानेंगे कि अल जो और बाकी जो देश है वहाँ पर क्या महिलाओं को कमांडिंग अधिकारी बनाया जाता है या फिर महिलाओं को और बाकी देशों के अंदर कौन-कौन से रोल जो है वो सेना के अंदर दिए जाते हैं। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि अभी और भी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें करनी ज़रूरी है महिलाओं के लिए ताकि एक जेंडर इक्वलिटी लाई जा सके। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, भारतीय सेना ने महत्वपूर्ण पहल करते हुए पहली बार, ध्यान रखना ये पहली बार हुआ है, पहले ये रोल, ये जो रूल था वो नहीं था। तो 108 महिला अधिकारियों को जो उनसे रिलेटेड जो सैन्य दल हैं, ट्रूप हैं, उन और सेवाओं में यूनिट और सैनिकों को कमांड करने के लिए मंजूरी प्रदान की है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जानेंगे कमांडिंग अधिकारी क्या होते हैं। कमांड, कमांड तो आप समझ रहे हो कि किसी को कमांड करना, किसी को आदेश देना, तो एक तरीके से ऐसे समझ सकते हो। खैर, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और जो ये कदम उठाया गया है ये एक तरीके से आप समझिए जेंडर इक्वलिटी की तरफ एक और बड़ा कदम माना जा रहा है। साथ ही साथ इस कदम से जो महिलाएँ भारतीय सेना के अंदर आना चाहती हैं उनको और ज़्यादा प्रोत्साहित करेगा। साथ ही साथ जो Army है उनके अंदर विविधता और समावेशिता को बढ़ावा देने में भी ये कदम जो है वो बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले करने वाला है। एक निर्णय हुआ था 2020 के अंदर सर्वोच्च न्यायालय का, पहले तो हम उसको जान लेते हैं। देखिए, 2019 के अंदर शॉर्ट सर्विस कमीशन, एक होता है शॉर्ट सर्विस कमीशन, एक परमानेंट सर्विस कमीशन भी होता है, यही, यहीं से सारा रोल जो है वो आपके सामने समझ में आएगा। देखिए, शॉर्ट सर्विस कमीशन जो 2019 में सेना ने क्या किया, महिलाओं को एक ऑप्शन दे दिया 2019 में कि आप ना परमानेंट सर्विस कमीशन चुन सकते हैं, परमानेंट कमीशन आप चुन सकते हैं। यानी इसमें क्या होता था, शॉर्ट सर्विस कमीशन में 14 साल की ही एक सर्विस होती थी, फिर उसके बाद रिटायर हो जाते थे। लेकिन 2019 में महिलाओं को ये ऑप्शन दिया गया कि आप जो हैं यहाँ पर परमानेंट कमीशन चुन सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ इन्होंने एक और रूल भी यहाँ डाल दिया कि ये पूर्वव्यापी नहीं होगा। पूर्वव्यापी बोले तो 2020 में जो महिलाएँ आने वाली हैं सेना के अंदर, जो अपना करियर शुरू करने वाली हैं, उनके ऊपर ये रूल होगा कि वो परमानेंट कमीशन चुन सकती हैं। जो 2020 से पहले की जो महिलाएँ हैं, यानी जो बैच आया हुआ है महिलाओं का, वो परमानेंट कमीशन में नहीं जा सकती।
सर्वोच्च न्यायालय ने इसके अंदर अपना निर्णय दिया, कहा कि ऐसा नहीं है, आप एक काम करिए, जो आप ये रूल लेके आए हो, जहां पर महिलाएं पहले से ही सेना के अंदर सम्मिलित हैं, उन्होंने वो उनका एक बैच आया हुआ है, तो वो भी महिलाएं 1992 से स्टार्ट हो जाती हैं। यहाँ पर 1992 से स्टार्ट हो गई कि उनको भी ये अधिकार दिया जाए कि वो परमानेंट कमीशन में जो है वो चुन सकें। तो ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो निर्णय जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया। अब इससे क्या होगा, देखिए इससे जो देखिए अब ये जो चुनी गई है ना 108 महिलाएं, ये 2020 से पहले की हैं, क्योंकि देखिए एक कमांडिंग ऑफिसर बनने के लिए 16 से 18 साल का टाइम लग जाता है। 14 साल पे तो रिटायर ही कर देते थे, तो यहाँ पर कमांडिंग ऑफिसर बने ही कैसे? तो यहाँ पर 108 महिलाओं को ये बैच जो पुराना बैच है उसी में से चुना गया। तो अब इससे क्या हुआ, देखिए उनका प्रमोशन होगी, उनकी ग्रोथ होगी, उनके लिए और ज़्यादा दरवाजे हैं वहाँ पर खुल चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कि जो कर्नल रैंक पर पदोन्नत करने में इतनी देरी क्यों हो रही है। देखिए सेना में जो अधिकारी को वार्षिक एक एनुअल रिपोर्ट के अकॉर्डिंग और बहुत सारे आयाम होते हैं, उनके आधार पर कुछ मानदंड होते हैं, उनके आधार पर 16 से 18 बीच की जो सेवा के बीच की सेवा के बाद उनको कर्नल के पद पर नियुक्त किया जाता है। और सेना में शामिल होने के होने वाली जो महिला अधिकारियों को उन्नीस सौ बानवे में शॉर्ट सर्विस कमीशन अधिकारी के रूप में शामिल किया गया था, लेकिन बाद में क्या था, उनको स्थायी यानी परमानेंट कमीशन में चुनने का अधिकार नहीं दिया गया था 1992, ये 2019 में दिया गया, ध्यान रखना 2019 में दिया गया। फिर एक 2008 में भी दिया गया था, लेकिन वो दो ही चीज थी, जज, एडवोकेट जनरल और सेना शिक्षा कोर, ये दो ऐसी चीज थी जहां पर छूट दी गई थी कि आप परमानेंट कमीशन चुन सकते हैं, लेकिन और बाकी नहीं कर सकते थे। और अन्य सेना सेवाओं के लिए महिला स्थायी कैडर जो है वो नहीं बना सकता था, नहीं बनी हुई थी, क्योंकि उन्हें कर्नल बनने के लिए जो एक अनिवार्य सेना अवधि होती है उसको पूरा करने के लिए भाई उनके पास टाइम ही कहाँ होता था। 14 साल की तो शॉर्ट सर्विस कमीशन होती थी, वो रिटायर हो जाती थी, लेकिन एक कर्नल के पद पे जाने के लिए उनको 16 से 18 साल का टाइम पीरियड जरूर होना चाहिए, तो वो नहीं होता था, तो वो कमांडिंग ऑफिसर पे पहुंच ही नहीं पाते थे। अभी हम बात करेंगे कि क्या मतलब होता है कमांड का। देखिए कर्नल का जो पद होता है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कर्नल बनते ही जो कर्नल है वो अपने सैनिकों के साथ सख्त आदेश देने का अधिकार उनको प्राप्त हो जाता है। और कर्नल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि वो अपने अधिकारियों के साथ साथ सीधे बातचीत करना उनको वो अनुमति हो जाती है। देखिए ये जो बातचीत करना है वो लीडरशिप को, डिसीजन मेकिंग को और ज़्यादा इन्हेंस करता है। आप ये जो एक अपॉर्चुनिटी है, यूनिक अपॉर्चुनिटी है, वो पाई नहीं जाती जो ब्रिगेडियर है, मेजर जनरल है, जैसे उच्च अधिकारी रैंक के ऊपर पास ये उपलब्ध नहीं होती। अगर आप देखें तो सेना के अंदर जो एक तरीके से शामिल होते हैं तो सबसे पहले लेफ्टिनेंट, फिर कैप्टन, ये ऐसे प्रमोशन होना स्टार्ट होता है। Lieutenant, captain, major, lieutenant colonel, यहीं तक आगे महिलाएं जो है वो रह जाती थी। फिर कर्नल, कर्नल जो है यहाँ पर आते थे। अब क्या हुआ, अब यहाँ पर परमानेंट, क्योंकि देखिए 14 साल की ही तक शॉर्ट सर्विस कमीशन होती थी, तो यहाँ तक आते थे, रिटायर हो जाते थे। अब क्या किया गया, परमानेंट कमीशन कर दिया। अब उनको आगे जाने का अधिकार होगा, अब वो कर्नल बन पाएंगे, कर्नल बन पाएंगे तो उनके पास ये पावर्स आ जाएंगी। 108 महिलाओं को यहाँ पर इस पद पे नियुक्त किया जाएगा अभी। तो ये एक बहुत ज़्यादा एक बढ़िया अचीवमेंट है जो सेना के द्वारा किया गया है। अब सेना के लिए जो विभिन्न क्षेत्र हैं जहाँ महिलाओं को अभी भी कार्य करने की जो है अनुमति नहीं है। भाई आप आ सकते हैं, आप कर्नल बन सकते हैं, कमांड दे सकते हैं, लेकिन अभी ऐसी ऐसी और भी चीज़ें जहाँ पर महिलाओं को एंट्री नहीं दी गई, जैसे इन्फेंट्री, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री और सेना के रूप में बख्तरबंद, जो सीधे आर्म आर्म कॉर्प्स होती हैं, जो सीधे मतलब बॉर्डर के ऊपर सुरक्षा कर रही होती हैं, तो वहाँ पर आप सीधे नहीं जा सकते। ऑब्वियसली उसमें एक प्रिजनर ऑफ वॉर आपने सुना होगा, जैसे अगर कोई दुश्मन किसी दूसरे देश की सेना को, जैसे कि भारतीय सेना के सेना को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया, तो एक प्रिजनर ऑफ वॉर के तहत वो जिस तरीके से टॉर्चर उनको किया जाता है, तो वहाँ पर उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए वो चीज़ अभी लागू नहीं गई। हालांकि सेना ने हाल ही में महिलाओं के लिए एक सहायक बल कोर ऑफ आर्टिलरी ये खोलने का निर्णय जरूर लिया है। इसके अलावा जो भारतीय सेना, वायु सेना है और जो एक नेवी है, उसमें क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ दी जाती हैं महिलाओं को, उसकी अगर हम बात करें तो देखिए इंडियन नेवी में जो सभी ब्रांचेज हैं महिलाओं अधिकारियों के लिए को शामिल किया गया है और भविष्य में उन्हें परमानेंट कमीशन के लिए वो एलिजिबल होंगी। और महिला अधिकारियों को तट आधारित इकाइयों को कमान संभाल सकती हैं और जैसे ही वो सेवा में शामिल होती हैं और स्थायी कमीशन के लिए वो एलिजिबल हो जाती हैं तो वे जहाज होगी और हवाई स्क्वाड्रन होगी, इनको भी वो कमांड करने में सक्षम हो पाएंगी। इंडियन एयरफोर्स में भी महिला अधिकारियों के लिए सभी शाखाएं खोल दी हैं, जिनमें फाइटर स्ट्रीम आती हैं, नई हथियार प्रणाली, ये सब शामिल हो जाती हैं। देखिए चूंकि उन्हें पात्रता और रिक्तियों के आधार पर स्थायी कमीशन दिया जाता है, इसलिए भविष्य में कमांड इकाइयों के लिए वो पात्र हो पाएंगी। अभी अगर मैं Indian Army के अंदर अगर बात करूं तो लगभग 1700 के आसपास महिलाएं हैं। इंडियन नेवी के पास लगभग 1640 के पास महिलाएं हैं, लगभग एक अप्रोक्सीमेट एक आंकड़ा दे रहा हूं, और फिर 590 के आसपास जो है वो इंडियन एयरफोर्स के पास जो है महिलाएं हैं। तो आप सक, देख सकते हैं कि ये महिलाएं जो है हमारे देश में सेना के ऊपर, सेना में लगी हुई हैं। अब बात करें अन्य सेनाओं में जो दूसरे देश की सेनाएं हैं, वहाँ पर महिला को कमांडिंग पोजीशन धारण करने की अनुमति है या नहीं। देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका होगी, यूनाइटेड किंगडम हो गया, रूस, इसराइल हो गया, बहुत सारे प्रमुख ऐसे देश हैं जो महिलाओं को अपनी राष्ट्रीय सशस्त्र बलों में कमांड पदों पर तैनात की अनुमति देते हैं। इसमें अधिकारियों और गैर कमीशन अधिकारियों जैसे पदों के साथ साथ लड़ाकू इकाइयों में भी विशेष बलों में भूमिका शामिल है महिलाओं को।
अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, भारतीय सेना को कमांड भूमिका के लिए ऑब्वियसली महिलाओं को नियुक्त किया जा रहा है, तो उन्हें प्रशिक्षण और सहायता प्रदान की जानी चाहिए ताकि वो ये सुनिश्चित किया जा सके कि वो प्रभावी ढंग से अपना नेतृत्व कर सकें। भारतीय सेना को सेना में शामिल कर, सेना में शामिल होने के लिए अधिक महिलाओं को सक्रिय रूप से प्रोत्साहित करना, करना चाहिए और भर्ती करना चाहिए ताकि योग्य महिलाओं का एक बड़ा पुल तैयार हो सके जो कमांड की भूमिका निभा सके। और साथ ही साथ भारतीय सेना में महिला सैनिकों के लिए बेहतर सुविधा और सहायता प्रदान करने हेतु भी काम किए जाने चाहिए, जैसे बाल देखभाल हो गया, मातृत्व अवकाश हो गया और अन्य आवश्यकताएं जो महिलाओं के लिए विशिष्ट हैं। तो उम्मीद करता हूं कि जो आज का जो टॉपिक है परमानेंट जो कमांडिंग ऑफिसर हैं, कमांडिंग अधिकारी हैं, महिलाओं को बनाया जा रहा है पहली बार, बहुत इंपॉर्टेंट एक अचीवमेंट है ये करंट अफेयर्स के, या फिर कहीं की छोटे वन डे एग्जाम है उनमें भी पूछा जा सकता है, जो बड़े बड़े एग्जाम होते हैं उनके अंदर भी ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो पीडीएफ तो आप लोगों को मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन ओपन है तो अपना डाउट वहाँ पर लिख सकते हैं। Thank you for watching this video.